जाले दोस्तों सब के सब खैर्यत से हैं सब मज़े में हम लोग वाले बबुआ एक और फिर से आ गये हैं आप लोगो अमेजिंग से ख़गूमाने तो चलिए खूंते हैं बोद गया आज हमाँ पहुँचें बुद की धर्ती बोद गया ये वही पावन धर्ती है जहां गौतम बुद बनी मानो इस धर्ती का कड़ कड़ हमें यहां की इतिहास की गवाही देता हूं तो चलिए ले चलते हैं सर्व पत्थम आपको जगनात मंदिर की और जगनात मंदिर का में दौर जो चलिए इसके अंदर हम भगण करते हैं और आप लोगो भी भादें इस तो यह हैं जगनात मंदिर की सीड़ियां और हम लोग इसके चड़ते हैं और आपको आगे दर्शन करते हैं तो चलिए हम लोग पहुंच चुके हैं मंदिर के अंदर यह देखिया कितना अच्छा खूबसूरत सा नजा रहा है पूरे सब्सक्रेट सब्सक्राइब काफी अच्छा व्यूदे रही है यह आप आईए एक बार जरूर यहां किसी के साथ पी तो चलिए तो चलिए तो अपने दर्शन के जगनाथ मंदिर का और इसी मंदर से जुड़ा हुआ एक राम मंदिर है यहां पे तो चलिए आपको राम मंदिर के दर्शन कराते हैं आपका मान अच्छा होगा तो यह आपने दर्शन के भगवान चिर जगनाथ का मंदिर और भगवान चिर राम के मंदिर को तो बोधिया में सिर्फ यही जगह नहीं है घुमने के लिए तो चलिए आपको बाकी की जगह घुमाते हैं सच पूछतों मैं आपको बता रहा हूँ यहां आने के बाद आपको सबसे पहली चीज़ जो मिलेगी वह है मन की शांती क्योंकि यह भूत का शहर है और इसे बोध गया करते हैं तो चलिए और भी ज़्यादा मन की शांती जी फ्राम्ती करते हैं आगे बढ़ते हैं आपको बता दूँ जगनात टेंपल से यह आपको बोधिया का में अट्रैक्शन महाबोधी मंदिर दिखेगा क्योंकि यह जगनात टेंपल महाबोधी मंदिर कैंपस में यह तो चलिए वहां चलते हैं और आपको वहां के चीज़े बताते हैं इस तो अब हो चुका है जगनात मंदिर से प्रस्थान का वक्त तो चलिए अब महाबोधी मंदिर की तरह चलते हैं पर एक जलक हम आप लोगों को इस मंदिर का दिखाना चाहेंगे यह रहा यह रहा जगनात मंदिर और श्री राम चान की मंदिर जै श्री राम और अब प्रस् तो गाइस यह है महावोदी महावेरा टेंपल का में गेट दुख की बात तो यह है कि हम लोग यहाँ फोन लेके नहीं जा सकते हैं हमारी आखों में आप लोग अगर देख सके तो देख लीजिए अंदर का सारा व्यूग तो चल भाई घून के आते हैं इतना रिकॉर्डिंग करेंगा अगर